नमस्कार आप देखुरें टाइंच न्यूज और मैं हूँ आपके साथ कंचर चत्री पुरा थाना शेत्रा में पती द्वारा पत्ने की गड़ा दबाकर हत्या करने का संसनी खेज मामला सामनी आ है मामले में पोलिस ने प्रक्रण दर्श कर आरूपी पती को हिरासत में ले लि था और उसकी मनोस्ति भी ठीक नहीं थी पिष्टे सब्तान एना उप्चार के लिए मिलेंद को लेकर इद्वार सब्सक्रा लागए जहां से इन्युवार को पती पत्नी में विवाद हुआ तो मिलेंद ने पट्टे से गला घूटकर नैना की हत्या कर दी हत्ता के बाद मिल अज बताना चाहूंगा कल धाना चेत्रपूरा शेतना अंतरगत बियाबाणी में एक मृतक महिला की सूचना मिलेती जो की प्रतम दर्ष्ट्याइज संद्यास्पत लग रहा था इसमें जो महिला है ये नैना सौध पत्ति मिलिन सौध इनकी नाम है इसमें प्रतम दर्ष्ट्या शकोने पर मृतका के जो पती हैं मिलिंद मिलिंद पिता विजय है इनसे पूस्ताच की हिकमत अमली से तो इन्होंने अपने कतनों में मृतका से एक चरी तरशंका को लेकर विवाद होना और विवाद के दौरान मृतका की दुपट्टे से ही उसका गला गोट मृतका है इसके पती मिलिंद की माता पिता भी साथ में आया थे इनके दौरा बताएगे कि मिलिंद का कुछ इलाज करवा रहे थे जिसके तातिया हुए थे कल दोपर इनोंने घटना बताईए जिस समय इनका विवाद हुआ तो विवाद में ही जो पती है अपने मिलिंद है इनोंने अपनी पत्नी नेना की गलागोट कर इसमें अपनी पत्नी नेना की गलागोट कर इसमें अपनी पत्नी नेना की गलागोट कर इसमें मिलिंद बिसिकली इंदोर के ही है लेकिन इनका परिवार अभी मुंबई में बस गया है मृतका मुंबई की ही रहने वाली है और इसमें मातापिता उस समय अपने किसी रिस्तेदार के आप बाचित करने गय हुए थे और उनके जैसे घटना के बाद में जो आरूपी है ये अपने घर के पर्थम तल से किछन से खिड़की से कूट कर भागा है जिसकी सूचना उनके नीचे दुगान संचाली का दोरा इनके म मातापिता दोरा मौके पर तस्दीक किए गए तो अम्रत का मिली उसमें उसको दोरा उनको पेले हॉस्पटर ले जाए गया जहां पर डॉक्टर ने म्रत वोशिक किया था तर यह आरूपी आरूपी जो है ये आप घटना के बाद में जैसे भागने का प्रयास कर रहा था उ